Kakku ki kitchen में आज हम बनाएंगे दाना मेथी के टिपोरे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें जिससे नेक्स्ट अपडेट्स आपको मिल सके।
कढ़ाई चढ़ा दी है गैस ऑन करके। मैंने ये सरसों का ऑयल लिया है, आप जो भी तेल काम में लेते हैं वो ले सकते हैं। चार चम्मच करीब मैंने ऑयल डाला है, थोड़ा हींग। सरसों का तेल है तो इसको हमें अच्छे से गर्म होने देना है पहले, नहीं तो थोड़ी तेल की बदबू स्मेल आने लग जाती है। आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और आधा चम्मच ही कलौंजी। ये डेढ़ सौ ग्राम मैंने हरी मिर्च ली थी, इनको मैंने काट लिया है पहले अच्छे से धो के और फिर काट लिया है। अब इसमें ये मिर्च डाल देंगे। थोड़ी सी इसमें हम चीनी ऐड करेंगे जिससे हमारी मिर्च का कलर बिल्कुल वैसा ही बना रहेगा। अब इसमें ये दाना मेथी मैंने आधी कटोरी ली थी, इसको मैंने पाँच छः घंटे के लिए भिगो दिया तो ये फूल के एकदम डबल हो गई है। अब हम इसको इसमें ऐड करेंगे। आपने मिर्च कई तरह से बनाई होगी, मैंने भी टिपोरे, भरवा मिर्च कई रेसिपी शेयर की है। एक बार आप इस तरह से बना के देखिए, यकीन मानिए बहुत अच्छे टिपोरे लगेंगे आपको। अब हम इसे ढकेंगे नहीं, क्योंकि जब भी हम इसको ढक देते हैं, ढक्कन लगाते हैं तो थोड़ा इसमें पानी हो जाता है, जिससे टिपोरे हमारे थोड़े गीले गीले मतलब अच्छे से नहीं बनते। आप इस तरह से बना के देखिए तो आपको काफ़ी स्वादिष्ट लगेंगे। आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च, धनिया पाउडर आधा चम्मच, थोड़ा सा गरम मसाला, क्योंकि ऑलरेडी मिर्च है तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा गरम मसाला नहीं डालेंगे। अब इसको थोड़ा पका लेंगे जिससे मसाला भी पक जाएगा। दाना मेथी आप जानते हैं वैसे भी डाइजेशन के लिए, हमारे जो जोड़ों के दर्द होता है उसके लिए काफ़ी फ़ायदा करती है, तो किसी भी रूप में आप खाएं बहुत फ़ायदा करेगी। और इस तरह से आप दाना मेथी के टिपोरे बनाएंगे तो बहुत स्वादिष्ट लगेंगे। मैंने ये भिगो के और फिर बनाई है, इसलिए आपको ये बिल्कुल कड़वी भी नहीं लगेगी। अब इसमें खटाई के लिए आप या तो एक नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर आमचूर पाउडर। तो मैं इसमें आमचूर पाउडर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच।
बहुत ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगता बनाने में, और आप देख रहे होंगे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल नहीं है इसमें। तो तैयार है हमारे दाना मेथी के टिपोरे। अब मैं गैस की फ्लेम ऑफ कर दूंगी।